अस्सलामुअलैकुम, welcome back to maakibavarchi। तो आज जो है Bakra Eid से रिलेटेड ही रेसिपी है, तो बनाएंगे कबाब, kache kheema के कबाब बनाएंगे, एकदम बेहतरीन और माउथ मेल्टिंग सॉफ्ट और जूसी कबाब बनेंगे। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर आप आधा किलो से बस थोड़ा सा कम ही है मेरे पास गोश्त था, मटन लें बीफ लें आपकी मर्ज़ी है। उसको अच्छे से धो लीजिएगा। अक्सर Bakra Eid के गोश्त में धोते धोकर छन्नी में रखिएगा गोश्त, ताकि जितना भी खून वगैरह हो तो वो ड्रेन आउट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो से बस थोड़ा सा कम गोश्त था, उसको अच्छे से बारीक बारीक चॉप करके इस तरह से खीमा बना लिया। खीमा बनाने के बाद इसमें तीन चार हरी मिर्चें डाल रही हूँ मैं, टेस्ट के हिसाब से आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पर एक बड़ी साइज़ की मीडियम साइज़ की प्याज जो है इस तरह से बारीक बारीक स्लाइस करके डाल दी है। तो ये डालने के बाद अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून भर के ये डाल दीजिए और चिली फ्लेक्स वन टीस्पून से बस थोड़ा सा कम, थ्री फोर टीस्पून और लाल मिर्च का पाउडर थ्री फोर टीस्पून ये भी। तो हरी मिर्चें भी है, चिली फ्लेक्स भी है, लाल मिर्च भी है, तो थोड़ा सा हाथ अपना देख के डालिएगा मसाले अपने हिसाब से। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून भर के धनिया पाउडर भुना कुटा, आधा चम्मच जो है भुना कुटा ज़ीरा पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ये डाल दिया और गरम मसाला आधा चम्मच ये डालने के बाद इसमें ब्रेड क्रम्स डाल दीजिएगा। एक ब्रेड ले लीजिए या फिर दो ब्रेड के स्लाइस ले लीजिए, उसको इस तरीके से चूरा करके डाल दीजिए और इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे और ये हमारा कबाब का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। इसमें डाल देंगे हरा धनिया बारीक चॉप करके और ये हमारा कबाब का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। वक्त है आपके पास तो इसको दस पंद्रह मिनट रख दीजिएगा, थोड़ा सा ये खीमा ढलेगा तो आपको क्या होगा कि अच्छे कबाब सॉफ्ट और जूसी बनेंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आप ब्रेड क्रम्स जब भी डालेंगे तो थोड़ा सा अगर आपका गोश्त कम है तो मीठी फ्लेवर उसमें आ जाएगा। खीमे में थोड़ा बहुत पानी है तो वो भी अब्जॉर्ब कर लेगा और प्याज वगैरह का पानी निकलेगा वो भी नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा अगर गीला गीला लगे तो एक टेबल स्पून के करीब इसमें भुने चने का आटा भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने हाथों को गीला किया और उसको जो है कबाब का शेप दे देंगे। यहाँ पर शेप देते वक्त ध्यान रखिएगा, चपटा रखिए कबाब, ना कि ज़्यादा मोटा, क्योंकि कच्चा है ये खीमा, इस वजह से बारीक फ्लेम पर एकदम स्लिम पे आप इसको पकाएंगे। इधर तरफ एक तरफ से पाँच मिनट, एक तरफ से पाँच मिनट, क्योंकि कच्चा है तो इस वजह से। इसी तरीके से सारे कबाब बना लेंगे। नॉन स्टिक का पैन हो तो ज़्यादा बेहतर है, आप नॉर्मल पैन में भी बना सकते हो। असल इसका मज़ा तो लोहे के तवे पर ही आएगा। तो बस इसमें तेल कम जाता है, इस वजह से यह इस्तेमाल करते हैं। दूसरा कोई इसमें टेस्ट वैसा नहीं आता। आप अगर अच्छा रियल टेस्ट लेना चाहते हो तो लोहे का तवा इस्तेमाल कीजिए, लोहे का तवा। तो इस तरीके से सारे कबाब बना लेंगे और आधा किलो में आपके दस पंद्रह कबाब या फिर आपकी शेप के और साइज़ के हिसाब से बनेगा।
और यहाँ पर जैसे देख सकते हो मीडियम फ्लेम पर मैंने एक बात और, जो है ख़ीमे में थोड़ी सी चिकनाहट रहने दीजिए, एकदम रूखा गोश्त ना लीजिएगा। अगर है रूखा गोश्त तो एक दो चम्मच जो है भर के घी डाल दीजिएगा, एक से डेढ़ टेबल स्पून या फिर दो टेबल स्पून, उससे भी मज़ा अच्छा आएगा। थोड़ी सी फ़ैट रहना ज़रूरी है क्योंकि टेस्ट अच्छा आता है कबाब में। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैंने सारे कबाब अच्छे से बारीक आंच पर, फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिए हैं और इसको सर्व कर देंगे। ऊपर से बस थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क दीजिएगा और ये एकदम बेहतरीन कबाब बनकर तैयार होंगे। नींबू प्याज के साथ इसको सर्व कर दीजिए और हरी चटनी हो आपके पास तो और मज़ा इसका डबल कर देगी। हरी चटनी या फिर केचप मायो के साथ इसको सर्व कर दीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो बना के ज़रूर खाइएगा और किस तरह की और वीडियो देखना चाहते हो अपना फीडबैक कमेंट के ज़रिए ज़रूर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए और जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिले और इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफिज़।